हेलो दोस्तों, नमस्कार। Omy Tech YouTube channel के माध्यम से समस्त eps 95 pension भाई बंधु, आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत होगा। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो पुरानी pension योजना लागू करने के लिए अब एक राज्य और है जहां पे भी बड़े जोर शोर से मांग चल रही है कि वहां भी पुरानी pension योजना को लागू किया जाए। चलिए खबर को मैं पूरा आपको दिखाता हूं कि खबर क्या है, पूरा विस्तार से मैं आपको बताता हूं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं कि यह खबर पटना से निकल के सामने आ रही है, जहां पर इस बात का तर्क दिया जा रहा है कि जिस प्रकार से राजस्थान में सरकारी कर्मचारियों के लिए सरकार द्वारा पुरानी pension योजना को फिर से लागू किया गया है, ठीक उसी प्रकार से बिहार में भी इसकी जो तो पुरानी pension योजना मिलनी चाहिए। यानी कि राजस्थान में सरकारी कर्मचारी के लिए सरकार द्वारा पुरानी pension योजना को फिर से लागू किए जाने के बाद बिहार में भी इसकी मांग उठने लगी है। राजस्थान सरकार ने इस फैसले के बाद बिहार कांग्रेस के भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य में पुरानी pension योजना बहाल करने की मांग को रखा है और उनका भी कहना है कि इस पुरानी pension योजना को लागू करना चाहिए। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा ने कहा कि राजस्थान सरकार ने कर्मचारियों के हक में ऐतिहासिक फैसला किया है, पुरानी pension योजना बहाल कर दी है। उन्होंने राजस्थान का हवाला देकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मांग की कि बिहार सरकार भी पुरानी pension योजना को लागू करे और सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़े, जिससे राज्य के कर्मचारी भविष्य की अनिश्चितता से उबर कर बाहर आ सके। बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षण संघ के प्रदेश वरीय उपाध्यक्ष प्रशांत कुमार ने भी राजस्थान में तर्ज पर बिहार सरकार से पुरानी pension लागू करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि साठ बासठ वर्ष के बाद सेवानिवृत्त पाए पदाधिकारियों व कर्मचारियों के लिए वृद्धावस्था में pension ही जीवन यापन का सहारा होता है। Pension नहीं पाने से परिवार के लिए इंसान बोझ बन जाते हैं, नतीजा उन्हें जीवन पर्याप्त दुत्कार व तिरस्कार ही मिलता है। ऐसे में पुरानी pension नीति काफ़ी आवश्यक है। उन्होंने आगे कहा कि यदि बिहार सरकार पुरानी pension योजना लागू नहीं करती है तो उन्हें मजबूरन बस शिक्षक चरणबद्ध आंदोलन शुरू करेंगे, यानी कि चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। एक बहुत बड़ा जो तो खबर है। पेंशनर्स जो है वो एक बार देख लें कि किस प्रकार से पेंशनर्स को हक दिलाने के लिए सरकार भी आगे सामने आ रही है। यानी कि अब ये यकीन माने कि बहुत ही जल्द eps 95 pensioners के जो मुद्दा है अभी चल रहा है, बहुत ही जल्द उस मुद्दे पे भी सुनवाई होगी और eps 95 pensioners के मुद्दे को भी सुना जाएगा और उच्च pension की राशि दी जाएगी। दोस्तों, आज का खबर इतना ही था। आपको जानकारी खबर कैसा लगा हमें कमेंट कर जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।